Hello guys, PIA Pakistan की ये गवर्नमेंट कंपनी है जो एयरप्लेन चलाती है। ये मलेशिया में से पैसेंजर लेके पाकिस्तान आने वाली थी और इसको मलेशिया में सीज़ कर लिया। पैसेंजर बैठे हुए थे, उनको हटाया गया और फिर सीज़ कर लिया। क्यों हुआ है जानेंगे इस वीडियो में। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ आप जानोगे इस वीडियो में कि कैसे आप एक कंपनी को डुबा सकते हो, तो पाकिस्तान से सीख लेनी चाहिए। तो पाकिस्तान की कंपनी है PIA, ये गवर्नमेंट कंपनी है, ये एयरक्राफ्ट चलाती है। इन्होंने 2015 में दो एयरप्लेन लीज़ पे लिए प्री ग्राइन एविएशन चार्ली लिमिटेड से। तो उन्होंने मतलब लोन पे दिए कि धीरे धीरे हमारे पैसे लौटा देना, बट पाकिस्तान वाले <laughs> मतलब इन्होंने पैसे लौटाना बंद ही कर दिया उनको। तो भैया वो लंदन गए, मतलब इंग्लैंड, वहाँ पे कोर्ट में ऑर्डर लिया कि इस इनका plane सीज़ कर लेना चाहिए। ये पाकिस्तान का plane ये थोड़ा सा ख़राब हो गया था, तो इन्होंने ये ठीक करने में दे दिए थे पाकिस्तान में। बट जिस दिन ये चला पाकिस्तान से मलेशिया, तो ट्रैकिंग नंबर दिखाता है, वो मलेशिया के जाके कोर्ट कुआलालंपुर में वहाँ से ऑर्डर निकाल लिया कि सीज़ कर लो आ, मलेशिया में, और वो plane सीज़ हो गया। <laughs> तो इसमें पैसेंजर बैठे हुए थे, उनको भी भगा दिया गया कि नहीं ये plane कहीं नहीं जाएगा। तो और PIA वैसे भी घाटे में चल रहा है, आपको पता है कोरोना वायरस था तो उसकी वजह से इनको फोर बिलियन डॉलर्स का नुकसान हुआ। फिर इनके <laughs> एक मंत्री ने बोला कि हमारे पायलट सब फर्जी हैं पार्लियामेंट में, तो उससे उनके पायलट को भी हटा दिया गया और यूरोप में इनकी फ़्लाइट बंद कर दी गई। इवन चाइना ने अभी दो तीन दिन पहले न्यूज़ आई थी कि PIA के जहाज़ से कोरोना वायरस के मरीज़ चाइना पहुंच गए, तो चाइना ने कहा दो तीन हफ्ते यहाँ पे मत आना अपनी फ़्लाइट लेके। अब ये हो गया। तो मतलब आप कंपनी को डुबाना चाहो तो पाकिस्तान से सीख लो कि हाउ <laughs> आप कैसे डुबा सकते हो। एनीवे, आप क्या सोचते हो इस न्यूज़ के बारे में, ये पाकिस्तान में क्या चल रहा है? एनीवेज गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं कल। Have a nice day.